राशि मेष ओवरव्यू।
आज आपकी जिंदगी की लंबे समय से चली आ रही समस्याएं खत्म हो जाएंगी। इस समय का लंबे समय तक खिंचने का कारण इस समस्या से जुड़े लोगों के विचार न मिलना हो सकता है। खैर, जो कुछ भी हो, आप जश्न मना सकते हैं, क्योंकि अब आपकी जिंदगी सही दिशा की ओर मोड़ लेगी। आप सुख शांति के मजे लें।
राशि मेष रोमांस।
आज आपके किसी नए व्यक्ति के साथ रिश्ते बनने की प्रबल संभावना है। कुछ करने से पहले निश्चित कर लें कि ये सिर्फ आकर्षण तो नहीं, क्योंकि उससे आपको बाद में निराशा ही हाथ लगेगी। पहली मुलाकात में ज्यादा जज्बाती होने की बजाय लंबे रिश्ते की नींव डालने में विश्वास रखें।
राशि मेष करियर।
आज ऑफिस में आपको लोगों के विरोध को झेलना पड़ सकता है। इसे व्यक्तिगत रूप से ना लें, ये आपके फायदे के लिए ही है। इसे खुले दिमाग से स्वीकार करें। वह क्या कहा जा रहा है इसे समझने की कोशिश करें, चाहे बाद में आप उस बात से इत्तेफाक ना भी रखें। अच्छा होगा कि जो बदलाव करने को कहा जाए उसे आप मान लें।
राशि मेष फाइनेंस।
आज आप घर खरीदने का फैसला कर सकते हैं। बहुत दिनों से इसकी सोच रहे थे, आज वो घड़ी आ गई है। हालांकि ठीक से देख सुन लें ताकि आपका मनचाहा घर मिल सके। सही सोच और दिशा के साथ आगे बढ़ें, काम बन जाएगा। मुबारक हो।
राशि मेष हेल्थ।
आज आप अपने परिवार के साथ जांच के लिए डॉक्टर के पास जाएंगे। इस समय अगर आपको कोई भी बीमारी है तो आप आज ही इलाज कराएं। आपको ये जान के खुशी होगी कि आपने चेकअप सही समय पर कराया है, क्योंकि सर्दियों का समय आने ही वाला है। ध्यान रखें कि दांतों का चेकअप जरूर कराएं।
राशि वृष ओवरव्यू।
उच्च अधिकारी आज आपकी सहायता करने के लिए तैयार रहेंगे। इसका मतलब ये हो सकता है कि वो आपको सही दिशा दिखाते हुए आपकी जरूरत के अनुसार मदद करेंगे। अपने सारे कागजात संभाल कर रखें और जितनी जल्दी हो सके अपना काम करा लें। मौके का फायदा उठाएं।
राशि वृष रोमांस।
अपने प्रेम को ताजा रखने का प्रयास करें। अपने साथी के साथ रात का खाना मदद करेगा। याद रखें कि बिना अपेक्षाओं के दिए हुए पूरे प्रेम में जादुई शक्ति होती है जो आपके संबंध में पूर्णता लाएगी। सभी जिंदगी में रोमांच चाहते हैं, इसलिए बोरियत से बचें व अपने जीवन को सच्चे प्रेम से भर दें।
राशि वृष करियर।
अगर आपकी योजना है तो आज आप कोई नई परियोजना शुरू कर सकते हैं। इस दिशा में आज आप अपना पहला कदम बढ़ा सकते हैं। अगर आज आप अपने नए काम की शुरुआत करते हैं तो आने वाले समय में आपको लाभ ही होगा।
राशि वृष फाइनेंस।
आज आपको शेयर बाजार में निवेश के लिए सोचना चाहिए, क्योंकि आज इससे अच्छी आमदनी के संकेत हैं। झटपट पैसा कमाकर अमीर होने की न सोचें, बल्कि सुरक्षित निवेश का विकल्प चुनें जिसमें लाभ होना निश्चित है। निवेश करने से पहले इस बात का जायजा ले लें कि इसमें जोखिम कितना है। अगर आपने आज सही फैसला लिया तो समझिए अगले दस साल में आप बड़े सुखी होंगे।
राशि वृष हेल्थ।
अगर आज आप काफी देर तक कंप्यूटर पर बैठे हैं तो आज ही जाकर अपनी आंखों की जांच कराएं। ध्यान रहे, आप ज्यादा देर तक स्क्रीन पर बैठकर काम ना करें और अपनी आंखों को आराम दें, वरना सर दर्द की परेशानी बराबर बनी रहेगी। आज अपनी आंखों का खास ख्याल रखें और कोई परेशानी पड़ने पर दवा जरूर लें।
राशि मिथुन ओवरव्यू।
आज अपने परिजन व पड़ोसियों से बहस करने से बचें, क्योंकि आज कोई छोटी सी बहस भी बड़े झगड़े में परिवर्तित हो सकती है। आपको उनका व्यवहार दुख पहुंचा सकता है, इसलिए इन बेकार की बातों में ना पड़ें। अपना दिमाग शांत रखें व बेकार की बातों से दूर रहें।
राशि मिथुन रोमांस।
आपके साथी के कारण आपकी जिंदगी खुशनुमा एवं मनोरंजन से भरपूर बन गई है। आज का दिन मनोरंजन एवं प्रेम से सराबोर होगा। आपसी रिश्तों की खुशी आपके दिल को भरपूर आनंद से भर देगी। आप अपने साथी को बताएं कि वह आपके लिए कितना महत्वपूर्ण है।
राशि मिथुन करियर।
आपकी व्यावसायिक सफलता आज आपकी मेहनत पर निर्भर करती है। आपको अपने काम को ठीक से समझकर निरंतर प्रयास करते रहना चाहिए। आपको अपनी कार्यनीति को ठीक से परिभाषित करके ही उस पर काम करना होगा। खुद को पूरी तरह से तकनीकी ज्ञान से लैस करके ही सबके साथ मिलकर काम करने की कोशिश करें तो सफलता जरूर मिलेगी।
राशि मिथुन फाइनेंस।
आज के दिन आपको नवीन व सकारात्मक वित्तीय विकास के संकेत मिलेंगे। ये किसी प्रकार की पदोन्नति या वेतन वृद्धि हो सकती है। यदि आप अपना व्यवसाय भी चलाते हैं तब आज आय के नवीन स्रोत मिलने की उम्मीद है। इन वित्तीय संभावनाओं का लाभ उठाइए और अपने भविष्य के वित्तीय लक्ष्यों को पूरा कीजिए।
राशि मिथुन हेल्थ।
आज आपके साथ कोई दुर्घटना घट सकती है, इसलिए बिजली उपकरणों तथा आग से सतर्क रहें। आज आपको बेहद सावधानी बरतनी होगी। हो सकता है कि बिजली उपकरणों जैसे कंप्यूटर और हीटर से आपको बिजली के झटके लग सकते हैं। कोई भी आग से संबंधित कार्य करते समय सावधानी बरतें और पानी भी अपने आसपास रखें ताकि जरूरत पड़ने पर बचाव के लिए इस्तेमाल कर सकें।
राशि कर्क ओवरव्यू।
आपकी स्वच्छंद सोच आज एक खास जगह बनाने में आपकी मदद करेगी। आज आप चाहे कुछ भी करें, लेकिन अपने अंदर की आवाज के बताए रास्ते पर ही चलें। आप वो इंसान हैं जो कभी भी खतरा मोल लेने से नहीं डरते। आप इसी तरह आगे बढ़ते रहें और आप पाएंगे कि जो लोग आपकी निंदा कर रहे थे वो भी अब आपके साथ ही हैं।
राशि कर्क रोमांस।
अगर आप अपने अकेलेपन से ऊब चुके हैं तो आज अपनी किसी दोस्ती को रिश्ते में बदलते देख सकते हैं, जो प्यार और भरोसे से लबालब होगा। फिर भी दोनों एक दूसरे की राय और शर्तों से अच्छी तरह से वाकिफ हो लें।
राशि कर्क करियर।
आज आप शायद हैरान हो जाएँ, जबकि आपको अपने किसी दोस्त या जानकार से ऐसी किसी नौकरी का अवसर मिले जो कि आपके लिए बिल्कुल सही है। इस अवसर के बारे में पूरी जानकारी अवश्य लें, क्योंकि ये लोग दिल से आपका भला ही चाहते हैं। कहने की ज़रूरत नहीं है कि आप उनसे पूरी जानकारी अच्छी तरह ले लें।
राशि कर्क फाइनेंस।
आज आपको अप्रत्याशित धन की प्राप्ति होगी। ये अस्थायी बाहरी आमदनी नकद के रूप में हो सकती है। ये प्रोत्साहन राशि हो सकती है अथवा ये कोई नई योजना हो सकती है जिससे धन की प्राप्ति हो सकती है। इसमें आपका भाग्य भी शामिल हो सकता है या कोई खेल हो सकता है अथवा ये कोई पैतृक संपत्ति हो सकती है। इस संपत्ति को प्राप्त करें तथा इसे किसी बैंक में जमा कर दें ताकि निकट भविष्य में आर्थिक तंगी का सामना न करना पड़े।
राशि कर्क हेल्थ।
आज आप अपने साथी की तबीयत को लेकर परेशान रहेंगे। आप किसी डॉक्टर के पास जाएँगे, परंतु आपको पता चलेगा कि उनका स्वास्थ्य ठीक है। आज उनके साथ समय बिताने के कारण वह अच्छा महसूस करेंगे और मूड बना रहेगा।
राशि सिंह ओवरव्यू।
आज किसी दोस्त से लड़ाई तनाव का कारण बन सकती है। आपको इस बात से हैरानी होगी और बड़ी समझदारी से आपको इस स्थिति को काबू में रखना होगा। दूसरे के नज़रिए को भी समझने की कोशिश करें। इससे समस्या तो हल होगी ही, साथ ही आपकी दोस्ती का रिश्ता टूटने से भी बच जाएगा।
राशि सिंह रोमांस।
आज आपकी किसी अति आकर्षक व्यक्ति से मुलाकात की प्रबल संभावना है। संभव है आप उससे कार्यस्थल पर मिलें। ये मुलाकात आपके लिए बहुत रोचक साबित हो सकती है। कार्यस्थल से बाहर निकलने तक रोमांस को ज़्यादा तूल देने से बचें।
राशि सिंह करियर।
अगर आप एक कलाकार या हस्तशिल्पी हैं तो आज का दिन आपके लिए बहुत अच्छा है। आज आप पाएँगे कि आपकी कलात्मकता अपनी चरम सीमा पर है, इसलिए आज आप बहुत बढ़िया विचारों को जन्म देंगे। अगर आप किसी संस्थान में काम करते हैं तो आपके उच्चाधिकारी किसी प्रोजेक्ट के लिए आपकी सराहना करेंगे। इसके लिए आपको बोनस या फिर प्रमोशन भी मिल सकता है।
राशि सिंह फाइनेंस।
आज व्यावसायिक संपत्ति लेन देन करना आपके फ़ायदे में होगा, इसमें हिचकिचाइए नहीं। लेकिन शेयर या किसी साझेदारी में पैसा बिल्कुल मत लगाइए, चाहे कोई कितना भी बड़ा लालच दे।
राशि सिंह हेल्थ।
किसी बीमारी का सही वक्त पर पता चलने के कारण आप उसे सही करने के लिए उचित दवाई और खान-पान में थोड़ा बदलाव ला सकते हैं। साथ में आप कुछ शारीरिक क्रियाओं द्वारा अपने अच्छे स्वास्थ्य का आनंद उठा सकते हैं। अपने स्वास्थ्य को प्राथमिकता दें। आने वाले समय में आपको इसका लाभ मिलेगा। आप ध्यान रखें कि स्वास्थ्य संबंधी किसी विकार को अनदेखा न करें।
राशि कन्या ओवरव्यू।
अगर आप कोई कानूनी लड़ाई लड़ रहे हैं तो आपकी जीत निश्चित है। किसी अनुभवी वकील की सलाह लें। चिंता की कोई बात नहीं है, क्योंकि उच्चाधिकारी आपके पक्ष में रहेंगे। आपको धैर्य रखने की ज़रूरत है।
राशि कन्या रोमांस।
आज आप आकर्षण का केंद्र बने रहेंगे। आपको कई अच्छे प्रस्तावों के बीच चुनाव करने में कठिनाई की नौबत आ सकती है। पहले आपको ये कठिनाई भी अच्छी लगती थी, पर आज आप किसी को नहीं चुनना चाहते। कूटनीतिक रास्ता अपनाएँ और इस नौबत से बाहर निकल लें।
राशि कन्या करियर।
नवीन काम के साथ ढेर सारे उत्तरदायित्व भी सामने आएँगे। आपको संस्थान के प्रतिमान के साथ चलने के लिए कड़ी मेहनत करनी होगी। संस्थान के किसी तकनीकी काम में आपकी प्रतिभा का परिचय मिलेगा। यदि कड़ी मेहनत से काम करेंगे तो आप एक विजेता के रूप में उभरेंगे।
राशि कन्या फाइनेंस।
इस वक्त पैतृक संपत्ति से संबंधित मामलों को सामने नहीं लाना चाहिए। ये समय पैतृक संपत्ति के मामले में चर्चा के लिए उचित नहीं है, क्योंकि ये परिवारों को विभाजन के कगार पर ले जा सकता है और परिस्थितियाँ भयावह रूप ले सकती हैं। अतः समय का इंतज़ार करना चाहिए तथा धैर्य से रहना चाहिए।
राशि कन्या हेल्थ।
जिन्हें दिल और रक्त संचार की बीमारी है, आज से उनके लिए अच्छे दिन शुरू हैं। उन्हें अपने इलाज की वजह से सकारात्मक परिणाम नज़र आएँगे। अब आपको आशा की किरण दिखाई देगी, क्योंकि अब पुरानी बीमारियाँ ठीक होने लगी हैं। आप अपने इलाज को लगातार चलाते रहें और अपने खान पान पर ज़्यादा ध्यान दें। तले भुने खाने से दूर रहें।
राशि तुला ओवरव्यू।
आज आपको खूब सम्मान, पहचान, पैसा और सफलता मिलेगी। आज आप इस स्थिति में हैं कि अपने विचारों को क्रियान्वित कर सकें। ज़िंदगी ने आपको जो कुछ भी दिया है और जिस दिशा में आपको ले जा रही है, उससे आपको संतुष्ट रहना चाहिए। लोगों से आपके बहुत अच्छे संबंध हैं, जिसका उपयोग आप अपने लिए नए अवसरों के द्वार खोलने में कर सकते हैं। लेकिन ध्यान रहे कि आप सफलता को सर पर न चढ़ने दें।
राशि तुला रोमांस।
आज किसी नए रिश्ते को शुरू करने से पहले अच्छी तरह उसे परख लें। इस रिश्ते की सफलता के लिए तर्कसंगत बुद्धि का इस्तेमाल करें और बिना सोचे समझे हवा में न बहें। आपके लिए रिश्ता अच्छा साबित हो सकता है अगर आप इसके प्रति आश्वस्त हों। आज आपको अपने पार्टनर के चुनाव के वक्त यथार्थवादी और तर्कसंगत होना ज़रूरी है।
राशि तुला करियर।
आज कोई खास काम या आकर्षक योजना आपको सारा दिन घेरे रहेगी। आपका सारा दिन इस बारे में सोचने में ही निकल जाएगा। इसके पूरा करने में आप अपनी सारी मेहनत लगा देंगे।
राशि तुला फाइनेंस।
आर्थिक मामलों में जो आपको नुकसान हुआ है, उसकी भरपाई करने के लिए बड़े जोखिम वाला कोई निवेश न करें, अन्यथा नुकसान और बड़ा होगा। कुछ आर्थिक मामले ऐसे आएँगे जिसे आप टाल भी नहीं सकते, इसलिए निवेश करने के मामले में अभी पुराने तरीकों पर ही कायम रहें। ये दौर जल्दी ही गुजर जाएगा।
राशि तुला हेल्थ।
आज आपको थोड़ा सावधान रहना होगा, क्योंकि आप सर दर्द या फिर पेट की समस्या से परेशान हो सकते हैं। इसलिए उन चीजों से दूर रहें जिनसे आपका स्वास्थ्य खराब हो। ज्यादा चिंता से मानसिक तनाव और सिर दर्द पैदा हो सकता है। स्वस्थ रहने के लिए आप अपने दिमाग को शांत रखें। सिर दर्द और पेट दर्द जल्द ही ठीक हो जाएंगे।
राशि वृश्चिक ओवरव्यू।
अगर आपको काम के सिलसिले में या निजी काम के लिए किसी यात्रा पर जाना था तो किसी कारण आपकी इस योजना में बाधा आ सकती है। या तो आपकी यात्रा कुछ दिनों के लिए टल सकती है या फिर आपकी योजना पूरी तरह से बदल सकती है। लेकिन इस बदलाव के कारण आप नाराज ना हों।
राशि वृश्चिक रोमांस।
आज आपके प्यार में डूबे रहने का दिन है। पार्टनर आपको बार-बार छेड़ेगा। आप दोनों दिन भर आनंद करेंगे। आपको लगेगा कि दोनों के पास एक दूसरे के लिए समय और ऊर्जा है।
राशि वृश्चिक करियर।
वे जो कानूनी पेशे में हैं उन्हें आज अनेक सही अवसरों की प्राप्ति होगी, खासकर वे जो कॉरपोरेट क्षेत्र में हैं। शैक्षणिक क्षेत्र में काम करने वाले लोगों के लिए आज का दिन परेशानियों से भरा हो सकता है। आपको धैर्य रखना होगा और स्थिति अपने आप सुधरेगी।
राशि वृश्चिक फाइनेंस।
आज का दिन आपके लिए भाग्यशाली है। अंततः आज आप खुद को आर्थिक रूप से आत्मनिर्भर महसूस करेंगे। आप मेहनत तो काफी समय से कर रहे थे पर पैसा नहीं जुटा पा रहे थे। ना चाहते हुए भी पैसे खर्च हो जाते हैं। आज वह दिन है कि आप अपने खर्चे और आय का ठीक से लेखा जोखा कर लें। इसका भविष्य में फायदा मिलेगा।
राशि वृश्चिक हेल्थ।
पाचन से संबंधित परेशानी हो सकती है। हल्का फुल्का खाने से आपको आराम मिलेगा। आपको शारीरिक क्रियाओं पर ध्यान केंद्रित करने की आवश्यकता है ताकि आपको मोटापे या पेट की परेशानी न हो। आपको आज कुछ भी खाते समय सावधानी बरतने की आवश्यकता है।
राशि धनु ओवरव्यू।
आज जहाँ तक आपके व्यावसायिक उद्देश्यों का सवाल है, आपके सितारे गर्दिश में ही हैं। आपको इसी जीवन में सब कुछ चाहिए, जैसे दोस्त, परिवार, पैसा, शोहरत और सफलता। अपने लक्ष्यों को पाने के लिए अभी से काम पर लग जाएँ। लक्ष्य प्राप्ति की इस राह पर शायद आपकी सभी उम्मीदें पूरी न हो पाएँ, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप परिस्थितियों से हार मान लें। तब तक लड़ते रहें जब तक कि आप अपना लक्ष्य प्राप्त न कर लें।
राशि धनु रोमांस।
आपके और आपके साथी के मिलने के लिए ये उपयुक्त समय है। यदि आप अपने साथी के समक्ष कोई प्रस्ताव रखना चाहते हैं तो यही उपयुक्त समय है, जबकि वो मान जाएगा। अतः आप मौके का फ़ायदा उठाएँ, जिससे आपको भरपूर खुशियाँ मिलेंगी।
राशि धनु करियर।
आज आपको नौकरी का वो प्रस्ताव मिलेगा जिसका विचार लंबे समय से आपके मन में चल रहा था। ये प्रस्ताव आपके सामने राहत के समान भी हो सकता है, क्योंकि आप नई नौकरी तलाश रहे हैं। नौकरी बदलते समय ये सोचें कि ये बदलाव आपके लिए सही है या नहीं। दीर्घावधि के लक्ष्यों की ओर ध्यान दें।
राशि धनु फाइनेंस।
आज आमदनी कम, खर्चा ज़्यादा है। यहाँ तक कि खर्च आपकी कमाई से भी ज़्यादा हो सकता है। ज़रूरी है कि अपने खर्च का एक बार लेखा जोखा ठीक से निकालें, नहीं तो स्थिति चिंताजनक भी हो सकती है। तय कर लें कि पाँव उतना ही फैलाना है जितनी लंबी चादर है।
राशि धनु हेल्थ।
आपके स्वास्थ्य के मार्ग में आने वाली किसी भी तरह की परेशानी दूर हो सकती है। आपकी सेहत में सुधार आएगा और आपकी ज़िंदगी में खुद ब खुद अच्छा बदलाव नज़र आएगा। ध्यान रहे, आप इस सकारात्मक छवि को अपनी ज़िंदगी में इस्तेमाल करते रहें, क्योंकि इसका आपकी ज़िंदगी पर अच्छा असर पड़ रहा है।
राशि मकर ओवरव्यू।
अपने तेज दिमाग से आप कोई ऐसी समस्या हल कर देंगे जो कि आपको बहुत समय से परेशान कर रही थी। आज आपकी बौद्धिक क्षमता और योग्यता चरम सीमा पर है। आज आप मुश्किल से मुश्किल काम को भी आसानी से हल कर पाएँगे।
राशि मकर रोमांस।
आज अपने प्रेमी के साथ आप यादगार पल बिताएँगे। सभी परेशानियों को पीछे छोड़कर साथ घूमने से संबंध में नई मजबूती आएगी।
राशि मकर करियर।
आप जिस महत्वपूर्ण योजना पर काम कर रहे हैं, उसके मार्ग में कुछ बाधाएँ आ सकती हैं। अगर आपको अपनी मेहनत का फल नहीं मिला तो आप कुछ उदासीन हो सकते हैं। ध्यान रखें कि अपनी मेहनत व लगन से ही आप अपने काम को आगे बढ़ा सकेंगे।
राशि मकर फाइनेंस
जीवन में भौतिक चीजें आने से जिंदगी का आनंद उठाएंगे, लेकिन सुख सुविधा में जीवन की अनमोल चीजें जैसे कि परिवार, मित्र और सेहत को नजरअंदाज ना कर दें।
राशि मकर हेल्थ
आज आपकी तबीयत थोड़ी नाजुक हो सकती है। किसी भी चीज को खाते समय सावधानी बरतें और कोशिश करें कि तली भुनी और चटपटी चीजों से दूर रहें। अच्छी सेहत और ऊर्जावान बने रहने के लिए चिंता ना करें और ना ही अपना मन किसी नई चीज को बनाने में लगाएं।
राशि कुंभ ओवरव्यू
आज आपको अपनी योग्यताओं को विकसित करने का मौका मिल सकता है। इस मौके का पूरा फायदा उठाएं। इससे आपको शिक्षा के क्षेत्र में भी सफलता मिलेगी। किसी भी अवसर को हाथ से न जाने दें, क्योंकि यही अवसर भविष्य में आपकी सफलता के द्वार खोल सकता है।
राशि कुंभ रोमांस
आज आप शहर से बाहर भ्रमण के लिए जा सकते हैं, जिससे आपके अपने जीवन साथी के साथ दोबारा से अच्छे संबंध कायम होंगे। आप प्रसन्नता अनुभव करेंगे। आपका साथी आपके सम्मुख अपना प्रगाढ़ प्रेम एवं आत्मीयता प्रदर्शित करेगा, जिससे प्रेम की अनुभूति होगी। बच्चों को उनके दादा दादी या नाना नानी के पास छोड़कर जाने पर अपने को दोषी न महसूस करें, क्योंकि आपके घर में न रहने के बावजूद भी वह अच्छा समय व्यतीत करेंगे।
राशि कुंभ करियर
काम पर पूरा ध्यान केंद्रित करने के कारण आप सारी परेशानियों को आसानी से हल कर पाएंगे। आपको अपने काम को पूरे मजे से करना चाहिए। अपना आत्मविश्वास ऊंचा रखें और काम के बोझ को आसानी से उठाने की कोशिश करें। अगर आपको कोई परेशानी आए तो भी अपने मार्ग से ना हटें। अगर आप अपने व्यवसाय को अपने दिमाग में सबसे ऊपर रखें तो आप इन परेशानियों को आसानी से दूर कर सकेंगे।
राशि कुंभ फाइनेंस
अगर आप अपना खुद का व्यापार करते हैं तो आज का दिन आपके लिए फलदायक होगा। आप अपनी आंखें खुली रखें, क्योंकि कोई भी नया तरीका आपके व्यापार को लाभ पहुंचाएगा। एक अनचाहा लाभ होने की उम्मीद है। किसी भी मौके का फायदा उठाएं।
राशि कुंभ हेल्थ
आज आप शारीरिक और मानसिक रूप से स्वस्थ महसूस करेंगे, इसलिए आप निसंकोच होकर कार्य कर सकते हैं। आज मानसिक परेशानी भी कम होगी तो आप दोस्तों और घर वालों के साथ मजा कर सकते हैं। क्यों ना आप अपनी खुशी को सबके साथ बांटें और इस दिन को यादगार बनाएं।
राशि मीन ओवरव्यू।
ये समय प्रतियोगी परीक्षा में भाग लेने के लिए अच्छा है। आपको सफलता जरूर मिलेगी। अपना आत्मविश्वास बनाए रखें व इस परीक्षा में पूरे आत्मविश्वास के साथ भाग लें।
Rashi mean romance.
आपका हृदय अपने साथी के वियोग से व्यथित है। आज आप अपने साथी से मिलने के कार्यक्रम में कुछ प्रगति का अनुभव करेंगे, जबकि वास्तव में आज भेंट न हो सकेगी, पर भविष्य में जल्दी ही मुलाकात होने की संभावना है। अतः कुछ खास प्रोग्राम बना लें।
Rashi mean career.
आज आपको अपने व्यवसाय की वृद्धि के लिए भागीदारी के विषय में सोचना चाहिए। आप देखेंगे कि यदि आज आपने सही भागीदार चुना तो आपके व्यवसाय की उत्पादकता, लाभ और ऊंचाई इतनी अधिक होगी जितनी कि आपने अकेले कभी सोची भी नहीं होगी। आपको प्रायोगिक होकर निर्णय लेने होंगे।
Rashi mean finance.
व्यवसाय के सिलसिले में छोटी मोटी यात्रा करनी पड़ेगी। इसका अच्छा फ़ायदा भी मिलेगा, क्योंकि इसमें कुछ प्रभावशाली लोगों से आपका संपर्क भी बनेगा, जिनके ज़रिए आप अपने व्यवसाय में भी आगे बढ़ेंगे। इस ट्रिप में आप जो निवेश करेंगे, उसका भी बड़ा फ़ायदा मिलने वाला है। इसलिए इस ट्रिप में प्रस्तुति दें और लोगों से संपर्क बढ़ाएँ, भविष्य में काम आएगा।
Rashi mean health.
आपको अपनी सेहत का ख्याल रखना होगा। हो सकता है बुखार से आप बीमार पड़ जाएँ। शीतल पेय और मदपान से दूर रहें। अगर आपको अपनी सेहत गिरती हुई नज़र आए तो ध्यान रहे कि आप आराम करें ताकि ये बीमारी दूर हो जाए।